राश्ट्रपती पड़ाम मुखरजी ने कहा है कि विज्ञान और प्राधोगी की में लोगों का जीवन बदलने की ख्षमता है पिछले आठ दशक में विज्ञान में किसी भारतिये के नोबल पुरसकार नहीं जीत पाने की ओर इशारा करते हुए राश्ट्रपती ने गुरुबार को विज्ञानिक समुदाय से समय बद्ध तरीके से काम करने को कहा ताकि देश को लंबे समय से नहीं हासिल हुए इस प्रतिष्ठित पुरसकार को पाने में मदद मिल सके राश्ट्रपती कोलकाता में सौमे भारतिये विज्ञान कॉंग्रेस का उधखाटन कर रहे थे जिसमें प्रधान मंत्री, केंद्रिये विज्ञान और प्रदोगी की मंत्री समेत पश्चिम बंगाल के राजिपाल और मुख्य मंत्री भी मौजूद थे राश्ट्रपती ने एक ऐसी शाक्षिक प्रदोगी की मौजूद थे प्रणाली विक्सित करने पर जोर दिया, जिसमें वैज्ञानिक संस्कृती का बूल बाला हो और वैश्विक अर्थ व्यवस्था में आगे बढ़ने के लिए नए शोध और आविश्कार पर ज्यादा ध्यान दिया जाए राष्ट्रपदी ने साथ ही ऐसी खोजों की एहमियत पर जोर दिया, जो ग्रामीन शेतर की समस्याओं को ध्यान में रख कर की जाएं It is essential to innovate if we have to compete in a globalized economy. India has declared 2010-20 as the decade of innovation. The announcement of science, technology and innovation policy today lays the road map for the development of an economic system for innovations and for encouraging, recognizing and rewarding the innovators in the society, especially the grassroots innovators who through their genius are adding value to the process which directly impact the local people. इसे जैसे और जागरुक हो रही है, ये जरूरी हो जाता है कि विज्ञान और प्रवद्वगी के शत्र में हो रहे विकास का फायदा ग्रामीन जनता और गरीवों तक पहुँचे. ऐसे में इसमें कोई शक नहीं कि विज्ञान बहु प्रतेक्षित परिजवर्तन की प्रक् जरूरीपोर्ट डिडिन्यूस